हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है motion under gravity का, इसको डिस्कशन करते हैं। Ball is allowed to fall from top of a building. देखो एक बिल्डिंग है और इसके टॉप से एक बॉल को हम लोगों ने नीचे ड्रॉप कर दिया है। If T one is the time taken to fall first one by fourth of his height, चलो एक काम करते हैं, हम इसकी टोटल हाइट को एच मान लेते हैं। तो जो पहला एच बाई फोर ट्रेवल करने में इसको टाइम लग रहा है, वो टाइम मेरे को क्वेश्चन में दिया हुआ है टी वन टाइम लग रहा है। And T two is the time taken to fall last one fourth of its height. जो आखिरी एच बाई फोर है इसको ट्रेवल करने में जो इसको टाइम लग रहा है वो लग रहा है T two. Then what is the ratio of T two and T one. देखो यार, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए एक बात हमेशा ध्यान रखो आप, जब भी हम फॉल का कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और मैं इसे मान के चलता हूँ कि यहाँ पे टी बराबर जीरो है और कोई भी एच हाइट फॉल करने में मेरे को टाइम अगर पूछा जाता है, एच हाइट फॉल करने का जो टाइम होता है वो होता है root two H upon G. इसमें ध्यान रखना पड़ता है कि जो एच होता है वो इनिशियल पॉइंट से मेजर की गई डिस्टेंस होती है, जहाँ से मैंने इसको फॉल करवाया है वो पॉइंट जहाँ से इनिशियल वेलोसिटी जीरो है वहाँ से एच मेजर किया जाता है। तो अगर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करता हूँ तो यहाँ पे एच बाई फोर में कोई दिक्कत नहीं, मुझे टी वन निकालने में कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि फॉर्मूला है root two H upon G, तो सिंपली जो स्मॉल एच है, जो इतना हाइट गिरा, जो हाइट फॉल है वो एच बाई फोर है एंड दिस इज जी। तो इस फोर का रूट अगर मैं बाहर लूँगा तो टू बाहर आ जाएगा and this is root two H upon G. ये मेरे पास में टी वन आ गया। ओके, एंड जो थोड़ी सी मेहनत है वो हमको टी टू कैलकुलेट करने में करनी पड़ेगी। This is T two. अभी टी टू कैसे कैलकुलेट किया जाए, तो देखो मैंने ऐसे मान लिया कि यार बिल्कुल स्टार्टिंग जब यहाँ से हुई थी टाइम जीरो था और बिल्कुल नीचे तक पहुँचने में टाइम कितना लगा, capital T. This time is capital T and let assume यहाँ से लेकर और यहाँ तक आने का जो टाइम है वो टी प्राइम है। इस टोटल टाइम में से अगर मैं इस टी प्राइम को सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ तब मुझे ये टी टू मिलेगा, बिकॉज मैं डायरेक्ट यहाँ पे root two H upon G नहीं लगा सकता, बिकॉज यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो नहीं है। ये फॉर्मूला केवल तभी लगता है root two H upon G वाला जिसमें इनिशियल पॉइंट वो जहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती है। सो मैं कैपिटल टी लिख रहा हूँ, या एक काम करता हूँ मैं टी टू अगर लिखता हूँ तो टी टू बराबर होगा capital T minus T prime. So capital T है टोटल एच हाइट फॉल होने का टाइम जो है root two H upon G minus T prime है ये वाली हाइट गिरने का टाइम। तो अगर ये एच बाई फोर है, ये पूरा एच है, ये एच बाई फोर है, तो ऑब्वियसली ये जो हाइट है थ्री एच बाई फोर हो गई। Three H by four height गिरने में टाइम कितना लगेगा, टू इंटू जो हाइट जो फॉल हो रही है वो थ्री एच बाई फोर है और नीचे यहाँ पे जी है। दोनों इक्वेशंस में से root two H upon G को मैं कॉमन ले सकता हूँ, तो यहाँ पे वन बच जाएगा। देखो यहाँ से टू तो बाहर कॉमन में आ गया, एच भी बाहर कॉमन में आ गया और जी भी कॉमन में आ गया, तो अंदर रूट थ्री बाई फोर हो गया।
फोर का रूट कितना हो जाएगा टू। ये मेरे पास में टी टू भी आ गया। Now I have T one and I have T two, तो बस अब मेरे को इनका रेशियो चाहिए T two upon T one. तो T two is root two H upon G, this is 1 minus root 3 upon 2, and T1 is, uh, half of the root 2h upon g. इनको मैं कैंसिल कर सकता हूँ, पर आप एलसीएम ले लीजिए 2, तो 2 माइनस रूट थ्री हो जाएगा और नीचे है हाफ, ये इससे कैंसिल हो जाएगा। You will get the answer 2 minus root three. Is the correct answer of this question. और क्वेश्चन की सबसे खास बात यही है बच्चों कि आपको ध्यान में रखना है कि formula root two H upon G जब लगेगा तो इनिशियल पॉइंट वो होना चाहिए जहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो होती है। Thank you so much and God bless.